आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी Gluten Free masala roti, जिसे हम ज्वार के आटे से बनाएंगे। ज्वार का आटा बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। ये Gluten Free और फाइबर रिच होने के कारण वेट लॉस में काफ़ी हेल्पफुल होती है। आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी खा सकते हैं। अगर आपके घर में कोई थायराइड या डायबिटिक पेशेंट है तो उनके लिए तो ये रोटी बहुत ही अच्छी है। ज्वार आटे का अपनी डेली लाइफ में यूज़ करना शुरू कर दीजिए। Hello friends, welcome to vanita's kitchen. तो चलिए देखते हैं Gluten Free masala roti कैसे बनती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे, इसके ऊपर एक छलनी रखेंगे, डेढ़ कप ज्वार का आटा लेंगे। अब हम इसे छान लेंगे। यहाँ पर हमने one fourth cup chopped onion ली है, वन फोर्थ कप चॉप्ड कैप्सिकम ली है, थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ हैं और दो हरी मिर्च को चॉप करके लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को डाल देंगे। अब हम एक छोटी चम्मच अजवाइन लेंगे और इसे हाथों से मसल कर डालेंगे और इसमें हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे, वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे, वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। यहाँ पर मैंने ल्यूकवार्म वाटर यानी गुनगुना पानी यूज़ किया है और रोटी जैसा स्मूथ एंड सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। अब हम हाथों की मदद से आटा तैयार कर लेंगे। आप इसमें अपनी पसंद के अनुसार सब्जियां मिला सकते हैं। आप चाहे तो लौकी को भी ग्रेट करके मिला सकते हैं। ये देखिए आटा तैयार हो गया है। ज्वार का आटा Gluten Free होने के कारण ये गेहूं के आटे की तरह बाइंड नहीं होता है। ये देखिए, ये ऐसा दरदरा सा ही रहता है। ज्वार की रोटी को हम गेहूं की रोटी के जैसे बेल नहीं सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर किचन टॉवल या कॉटन का कपड़ा लेंगे जिसे थोड़ा गीला कर लेंगे। अब हम आटे में से थोड़ा पोर्शन लेके एक पेड़ा तैयार करेंगे। अब हम इस पेड़े को गीले कपड़े पर रख देंगे और अब इस तरह से फैला लेंगे। और अगर ज़रूरत लगे तो अपने हाथों पर पानी लगा सकते हैं। ये रोटी नॉर्मल रोटी से थोड़ी मोटी होती है। अब हम jowar ki roti को ऐसे हाथ पर उठा लेंगे। अब हम इसे तवे पर डालेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। मीनवाइल हम एक और रोटी तैयार कर लेते हैं।
अब हम इसे पलटकर दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। आप इसे इस तरीके से कपड़े से प्रेस कर करके भी सेक सकते हैं। फ्रेंड्स, ध्यान रहे फ्लेम को हाई ना रखें। ये रोटी नॉर्मल रोटी से थोड़ी मोटी होती है। ये ऊपर से पक जाएगी मगर अंदर से कच्ची रह जाएगी। अब हम इसे डायरेक्ट गैस पे सेकेंगे। इस रोटी को हम डायरेक्ट गैस पर रख लेंगे और चिमटे से पकड़कर रोटी को धीरे धीरे घुमाएंगे। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर सेकना है। ये देखिए, हमने मसाला रोटी सेक ली है। अब हम रोटियों पर देसी घी लगा लेंगे। इसी तरीके से बाकी रोटियां भी तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमने कितनी बढ़िया टेस्टी ज्वार मसाला रोटी तैयार कर ली है। ये वेट लॉस में काफ़ी हेल्पफुल होती है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। आप वीक में कम से कम तीन बार ज़रूर ट्राई करें, आपको इसका रिजल्ट भी मिलेगा।